जहिंद नमस्कार दोस्तों मैं विराट चोदरी शुराइट करता हूँ आपका अपनी यूटूब चैनल कमांड लोकेड में में दोस्तों आज का वीडियो स्पेसली स्सीजीडी की नई भड़ती को लेकर है बहुत सारे बच्चे इसको लेकर कन्फिजन हो रहे हैं इस होज़े से क्योंकि काफी पुराने बच्चे भी उनको डिमोटिवेट करने में लगे हुए SSEGD की जैसे बढ़ती अभी जो चल रही है इसमें आप सुभी को पता है अब 17 जुलाई से मेडिकल सुरू है जो अभी 2023 वाली ये वेकेंसी चल रही है 17 जुलाई 2023 से इनका मेडिकल शुरू है ये मेडिकल पांच अगस तक खतम हो जाने वाला है तो नई भरती को लेकर बहुत सारे बच्चे बोल डेंसर क्या ये 2023 में आएगी या 2024 में आएगी तो मैं आपको बता दूँ SSEGD में आज तक का रिकूर्ड रहा है कि जब इसकी पहली वाली वाली वरती पून रूप से कंप्लीट हो जाए तो उसके अगले 30 दिन तक इसकी गोशना हो जाती है पांच अगेस तक इसका मेडिगल हो जाएगा तो ये मान के चलिएगे अगस्त के अंतिम दिनों में इस वरती को कंप्लीट हो जाएगी ये इसका रिजल्ट आ जाएगा सित्मबर या अक्टोबर के महीने में इस वरती की आपको पून रूप से गोशना देखने को मिलेगी एक इसके पदों की संक्या को लेकर भी बहुत बड़ा कंप्यूजन है कि सर 37,000 पोस्ट पर क्या ये वेकेंसी रेने वाली है देखो हो सकता है कि सर 37,000 पर न रखे कुछ कम पे रहे और हो सकता है ज्यादा भी रहे लेकिन अभी जो वेकेंसी चल रही है वो भी एसस जीडी कितने पदों पर चल रही है पच्छा चार पदों पर तो ये मान के चलिए कि ये वेकेंसी भी इससे बढ़ी रहेगी, छोटी वेकेंसी नहीं रहेगी, पोस्ट ओ वेकेंसी एसे जीडि में खूब रती है, दबा कर इसमें कोई संदे नहीं है, तो इसलिए आप सभी जान रखिए, दिमोटिविट वे, मतो ये किसी के कहने से कि वे वेकेंसी दूर दूर नहीं है, अगर आप SSEGD में अपना सेलेक्शन चाहते हैं, तो अभी से आपको तयारी करनी होगी, SSEGD के हमारे ओफलाइन बेस भी अभी से चलते हैं, हम क्योंकि गारेंटेर बेस चलाते हैं, इसलिए हमको कम से कम उस बेस के लिए 8-9 महीने का समय च पाते हैं कि आपका सेलेक्शन SSEGD में हो, वेकेंसी 100% रहेगी, अक्टूबर 9 महीने में, आप उसकी नोटिफिकेशन भी देखने को मिल जाएगी, और इसी साल में ये वेकेंसी रहने वाली है, किसी के कहने से मताओ, किसी भी बात में, और एक चीज और, CRPF की जो वेकेंस हो सकता है कि अभी ना आए, बलें 6 महीने बाद आए, बलें एक साल बाद में, लेकिन ये वेकेंसी अलग से होगी, SSEGD के अलावा, ठीक लाट लो, इस बात का पूरा जान रखना, वेकेंसियां पकी है, बस आप अपनी तयारी मजबूत रखिए, जय हिंदे, जय भारत!